नमस्कार दोस्तों मैं हूँ राजेश और आप देख रहे हैं एंजल टेक अनलसिस तो बात करेंगे आज निफ्टी 50 के बारे में और निफ्टी 50 में जितने भी स्टॉक 50 स्टॉक्स ट्रेट करते हैं उन सब की अनलसिस करेंगे उनके सपोर्ट देखेंगे रजिस्टन्स तो चले शुरू करते हैं निफ्टी 50 की अनलसिस तो यहां पर देखेंगे फाइनली जैसा कि हमने अगेन जो है यहाँ पर Friday के session में देखा कि एक जबर दस्त यहाँ पर गिरावट देखिए एक Dozy candle बनी थी Dozy candle जो बनी थी मैं आप लोगों को यहाँ पर लेवर ट्रॉकर के दिखाने कोशिश करूँगा यहाँ पर देखिए यह एक support zone था अगर हम इसको इस तरह से यहाँ पर analysis करें तो एक support zone था तो support zone के आसपास यहाँ पर आकर एक Dozy candle बनी है देखिए मैं चार्ट बड़ा कर रहा हूँ यहाँ पर एक Dozy candle बन रही है तो यहाँ पर Dozy candle बनने के बाद ऐसे एक expectation थी कि मतलब market यहाँ से reverse हो सकती है यहाँ पर अगले resistance 14250 को टेस्ट करने के लिए जा सकती है पर देखिए यहाँ पर बड़े players जो big fishes हैं यहाँ पर अपना माल sell कर रही है अपना माल बेज करके निकल रही है क्योंकि देखिए market जो है already बहुत ज़्यादा चल चुकी है अपने टेलिग्राम चैनल में चार्ट पोस्ट करके बताया था यहाँ पर देखिए असेंडिंग चैनल बन रहा है और असेंडिंग चैनल के बिल्कुल टॉप एंड पर ता यह तो चली मैं आप लोगों को दुबारा वो चैनल बना कर मैं दिखा देता हूँ जो चैनल मैंने आप लोगों को टेलिग्राम चैनल में मैंने आप लोगों को पोस्ट किया था तो यहाँ पर देखिए एक असेंडिंग चैनल यहाँ से बन रहा था और मैं एक नीचे से भी ट्रेंड लैंड रो करूँगा तो यह देखी अब यहां से जो ascending channel बन रहा था मैंने आप लोगों को post करके telegram channel बताया था कि बिल्कुल अपने top पर है और यहां से देखिए अगर दूसरा यहां double top बनता है अगर यहां पर double top बनता है तो maybe यहां से market correction होना बिल्कुल sure है तो अगर आप लोगों ने वो चार्ट देखा होगा अगर नहीं देखा है तो दुबारा से जाकर आप देख लीजिए दूसरा अगर आप लोगों ने telegram channel जोईन नहीं की है नीचे description में दिया हुआ है आप वहां से जाकर हमारे telegram channel जोईन कर सकते हैं तो चली चलते हैं अब यहां पर बात करेंगे 15 मिनिट के चार्ट में कि किस तरह से market यहां पर behave कर सकती है मंडे के session में पहले मैं इसको delete कर देता हूँ यहां पर जो मैंने draw करके रखा हुआ है ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आए अब देखिए हम 15 मिनिट के चार्ट में आ चुके हैं और 15 मिनिट के चार्ट में देखिए यहां पर क्या हो सबसे पहले में analysis करेंगे Friday के session की यहां पर हुआ क्या अब यहां पर देखिए यहां पर जो gap up open हुआ यह 15 मिनिट का चार्ट है अब यह candle 15 मिनिट की पहली candle है अब हमारे पास देखिए जो resistance area था यह हमारे पास एक resistance area था अब यह resistance अब देखिए यहां पर ध्यान से चीज़ों को देखिएगा चार्ट जो मैं समझाने जा रहा हूँ बहुत तो logical चीज़े बताऊंगा मैं आपको अब यहां पर देखिए gap up open हुआ gap up open होने के बाद यहां पर देखिए एक जो candle बनी है वो candle देखिए बिल्कुल totally bearish candle इसको देखिए हम shooting star candle कहते हैं अब देखिए अब हमको नीचे से एक trend line मिल रहे थी और वो trend line देखिए यहां पर इसके आसपास थी अब यह जैसे trend line का breakout नीचे की तरफ हुआ देखिए एक trade थो हमको यहां पर मिल गया क्योंकि यह resistance एदिया की पास ही candle बन गई दूसरा यहां पर जो है एक trend line का hurdle था जिए उपर से trend line हम डरो करके क्यों ही है तो इसको cross ने किया और उसके आसपास ही एक candle बनी तो यहां से continue market में selling आई दूसरा देखिए यहां से आप trade ले सकते थे दूसरा देखिए जब यह trend line यहां पर breakdown हुआ तो यहां पर again दूसरा एक trade लिया आ जा सकता था देखिए हमने तो trade लिये थे हमने तो काफी trade दस trade बनाये थे और मतलब सारे trade काफी अच्छे चले अग देखिए मैं दूसरी चीज़ आपको यहां पर दिखाने कोशिश करूँगा यहां पर देखिए जो previous day का low था यहां पर previous day के low के पास आने के पास यहां से market ने bounce back भी किया यह देखिए previous day का low था वो था 13,700 के आसपास तो 13,700 के आसपास यहां पर आके इसने bounce back किया bounce back कितना किया देखिए 13,871 means कहने का यहाँ पर 171 points यहाँ से उपर की तरफ गया है देखिए कोई भी support है कोई भी resistance है अगर आपने accurate draw किया हुआ है तो वहाँ से वो जरूर काम करेगा अगर आपके level गल्त draw है तो फिर वो level काम करने वाले नहीं है तो यहाँ से देखिए अगर आपने यहाँ पर यह level draw करके रखा होता आपको पता है यह support level है तो यहाँ से 181 points की move हो यहाँ पर देखने को मिली है अगेन फाइनली देखिए यहाँ पर कहाँ पर hurdle लिया है अब यह जो trend line उपर से आ रही है यह trend line हमने उपर से जो draw करके होई है फाइनली देखिए बिल्कुल इसके आजपास गया बट यहाँ से again यहाँ से reject हो गया अगर यहाँ पर हम एक और देखें तो यहाँ पर हमारे पास जो है यह जो market ने पहले high जो लगाया था उसके आजपास उस level को भी cross नहीं कर पाया और बिल्कुल trend line का hurdle मिन्स हम यहाँ पर कहा सकते हैं कि हमको यहाँ पर जो resistance मिला वो trend line का resistance मिला और trend line के resistance के पाथ देखें अगेन अगर logically देखें तो जो candle आपको 15 मिट के पहली candle मिली थी हमको अगेन यहाँ पर मिली है मिन्स है totally bearish candle होती है तो इसके निचे आप यहाँ पर selling का ट्रेट बना सकते थे देखें बहुत अच्छी और बहुत आसानी से पैसे बन सकते हैं option trading में अगर आपको टेकनिकल analysis बहुत अच्छे लेवल का आता है अगर आपको option के strategies आती है option की टेकनिक्स वगरा आती है आपके पस अपनी कोई self-developer टेकनिक है तो वो चीज़े यूज करिए बहुत अच्छे तरीके से और बहुत आसानी से पैसे बनते है option trading में अब बात करेंगे हम यहाँ पर कि मंडे की से ट्रेट करना है देखिए अभी हम यहाँ बिल्क support area है उसको हम देख लेते हैं मैंने यहाँ पर बन आवर का chart लगा लिया है और देखिए वन आवर के chart में एक मैंने support यह black कर रगा कर जौब को दिख रहा है देखिए support rocker के रखा हुआ है अब यहाँ से bounce back हो सकता है 13600 के level से बट अगर 13600 के level break करता है तो इसके लिए अगला जो support होगा वो होगा 13487 के आसपास means अगर हम यह level break करते है 13600 का तो 120 points हम यहाँ पर नीचे को देखने को हमको मिल सकते हैं 30 minute के chart में चलेंगे analysis करने कोशिश करेंगे अब यहाँ पर देखिए कि किस तरह से हमको trading करने है gap up opening में gap down opening और flat opening में देखिए flat opening में सबसे अच्छा ह flat open होने के पाद यहाँ पर एक range बनाए range बनाने के पाद ऊपर की तरफ ब्रेक करेगा तो हम buyer बनेंगे और नीचे की तरफ ब्रेक करेगा range तो हम seller बनेंगे अब तूसरा देखिए gap up opening यहाँ से माल लेजिए 13660 के आसपास यहाँ पर closing है अगर यहाँ gap up opening हो जाती है और यह 13750 के आसपास कहीं मिलते है देखिए 13740 से लेकर 13780 यह एक hurdle है यह एक resistance एरिया है इस एरिया में अगर आपको मिलता है gap up opening में तो यहाँ से बिल्कुल clear cut sell का trade बनाईए यहाँ से again market में selling आ सकती है दूसरा देखिए अगर यहाँ पर gap down opening होती है gap down opening में सबसे पहले आपको 5 केंडल करनी है candle green है fully green है बड़ी candle है तो उसके नीचे आप अपना entry point हां रख सकते है stop loss आपका candle का high होगा तो चलिए अप चलते हैं उमिद करता हूं कि यह जो analysis में आपको समझ में आ गई होगी समझ में नहीं आई है तो again जो है नीचे comment box में जाए comment करके बताईए कि आपको trade कर रहे हैं अब देखिए हमारा पहला stock जो है देखिए यहाँ पर कुछ ऐसे stock है जैसे आरती इंडस्ट्री है HDFC AMC है और काफी ऐसे stock है जो यहाँ पर मतलब fires मैं fires के terminal पर आपको दिखा रहा हूं तो यहाँ पर fires ने भी update नहीं की है so मैं उन stocks की analysis आपको करके नहीं बता प दिखा रहा हूं तो पहला चार्ट हमारा पास देखिए अडानी पोर्ट का है अडानी पोर्ट देखिए एक ascending channel में काम कर रहा था फाइनली देखिए ascending channel ब्रेक हुआ और इसका previous low था वो previous low के बिल्कुल आसपास आ चुका है अब देखिए 500 का लेवल ब्रेक करेगा तो मे दिखिए ऐसा मैंने आपको पहले भी बता चुका हूं फाइली देखिए बड़ी candle ने यहापर breakdown दिया और नीचे की तरफ हम continue चलते आ गए अब यह देखिए मैं यहापर चार्ट बड़ा कर देता हूं अब यहाँ पर देखिए यह जो नीचे से मैंने black color के trend line रो की हुई ह देखिए one time bounce back है two time three time अभी चोथी बार यहाँ पर आ रहा है में भी देखिए कल अगर इंट्राटे में यह 2400 को नीचे की तरफ close करता है तो हमारा जो अगला target रहेगा वो target इस trend line की आसपास रहेगा में भी trend line से bounce back हो सकता है बट अगर यह trend line break होती है तो हमारा जो target रहेग वो यहाँ पर 250 का target रहेगा next talk है हमारा access bank तो banking की वीडियो मैंने बना दी है banking की वीडियो बैंक निफ्टी में जाकर देख लिए और जितने भी banking की stock है बैंक निफ्टी में मैंने सब की analysis करके बताई हुई है जाके वो वीडियो जरूर देख लीजिएगा next talk है देखिए हमा 900 points के हमको यहाँ पर rally मिल चुकी है बट यहाँ पर अभी आपको buying का trade बिलकुल नहीं मनाना है क्योंकि यह जो red candle यहाँ पर बन चुकी है यह कि दिखिए इसने हमको एक sign दे दिया है क्योंकि काफी बड़ी red candle है अब यहाँ पर अपने को selling के लिए देखना है intraday में अगर 39 980 को नीचे की तरफ cross करता है तो हम नीचे की तरफ जाएंगे 4950 और 4900 हमारा intraday के target होगा next हो के हमारा बजाज finance बजाज finance देखिए एक range में काम कर रहा है उपर की range है 5330 रपे और नीचे के range है 4650 रपे के आसपास में भी देखिए market में बहुत जादा इस टेम bearish Nash है तो यह पर यह level break हो सकता है क्योंकि देखिए तीन बार test हो चुका है में भी देखिए अगर 4650 को close करके नीचे की तरफ यह निकलता है तो यहाँ पर हम एक बड़ा target देखने वाले इस target के लिए तैयार रहेगा क्योंकि यहाँ पर हमारा पास अगला support जो है 4000 का है 4000 के वाज हमारा प देखिए सेम उसी तरह से काम कर रहा है बट यहाँ पर एक बार इसने level को break करके नीचे की तरफ निकलने कोशिश की थी अगेन यहाँ पर देखिए बड़ी candle ने इसको recover कर लिया इसको low break नहीं हो पाया जो इसने breakdown दिया था यह जो candle breakdown दिया था यह था 18 January का अब 18 January के बाद हम 19 January को इसके low की नीचे हमको trade करना था बट low break ही नहीं हुआ अब अगेन दिखिए यह जो support है हमारा पास यह 8600 का support है 8600 8600 का support अगर नीचे की दर ब्रेक करता है तो हमारा target पहला target जो होगा वो यह ही होगा 2850 का तो नजर बना कर रखिएगा बड़ी candle है पर बनी होई है में भी मंड़े के session में यहां से breakdown हो सकता है next talk है हमारा BPCL तो BPCL ने देखिए फाइनली यहां उसे trend line से support लिया है green candle बनी थी बट यहां पर again जाकर red candle बन चुकी है आप धियान रखिएगा अगर यह 375 का level नीचे की दर ब्रेक करता है तो यहां पर हमको 360 का level बहुत जल्दी देखने को मिलेगा next talk है हमारा भारती एटल भारती एटल ने फाइनली अपना देखिए support से दो दिन से इसको hold कर रहा था अपने support को यह support था 560 के आसपास फाइनली देखिए इसने जो है फ्राइडे के session में इसको break कर दिया है बट जो break करके जहां break किया हुआ है यहां पर देखिए एक आपको यहां देखिए lineman draw करके रखिए horizontal line तो horizontal line के आसपास ही है बिल्कुल maybe देखिए अगर यह low break करता है 550 को नीचे की तरफ break करता है तो हमारा आगरा target 540 का होगा और यहां से देखिए maybe यहां से कोई dozy candle बने तब हम यहां से bounce back हो सकते हैं otherwise देखिए मैं यहां से trend line draw कर रहा हूँ trend line को अगर यह उपर की तरफ break करता है तब ही हम यहां पर कोई buying के लिए देखिए अधरवाइस फिलहाल जब तक यह trend line के आसपास नहीं आता तब तक हम यहां पर भी बीरिश नैसी यहां पर बना के रखेंगे देखिए 550 के नीचे जैसे निकलेगा 540 का लेवल हमको बहुत जल्दी देखने को मिले और नेक्स टॉक हमारे बिटानिया बिटानिया ने भी देखिए हमारे जो ट्राइंगल पैटन यहां पर बन रहा था यह देखिए मैं चार् हमको यहां पर 100 points का target हमको internet में मिल सकता है तो इसके लिए ready रहे यह गर नजर बना कर रहे गए गया सकते हैं यह एक असेंडिंग चैनल हम कहा सकते हैं या फिर इसको देखिए megaphone चार्ट पैटन भी इसको कहा जा सकता है तो इसको देखिए megaphone चार्ट पैटन होते हैं यहां स लग रहा है जो data के इसाब से मैंने जो इसकी analysis करी है breakdown इसका नीचे की तरफ हो सकता है फिलहाल अभी buying के लिए मत जाईए देखिए मैं आप लोग एक सला दूँगा अभी फिलहाल देखिए budget आने वाला है तो एक हफ़ता trading से दूर रही है अगर आप internet trade करते हैं या positional भी कर आई है बिल्कुल अभी budget पेश होने के बाद यहां पर अपने position बना सकते हैं कि देखिए budget आने के बाद वहाँ पर सब चीज़े क्लियर हो जाएंगी अभी suspension का महौल बना हुए market में की market उपर जाए की नीचे जाए कैसा budget आएगा क्या हो सकता है तो अभी मतलब suspension का महौल है इस समय ट्रेडिंग ना करें तो वह सबसे बैस्ट है क्योंकि market में वालेटिलेटी बहुत जादा है कोल इंडिया को आप 124 रपी की closing के नीचे sell कर सकते हैं टार्गेट यहां पर 120 रपेगा होने वाला है नेक्स टॉक है डॉक्टर रेडी डॉक्टर रेडी ने फाइनली द आइशर मोटर देखिए इसने असेंडिक चैनल को ब्रेक करके उपर की तरफ निकलने कोशिश की थी बट अगर यह 3040 के उपर निकलता है तो हम इसको उपर की तरफ ट्रेड करते हैं फाइनली देखिए इसने नीचे की तरफ अगें इस चैनल के अंदर आ चुका है अब यहां से देखिए मैंने यह ड्रो करके रखा हुआ है इसको हम कह सकते हैं जो है राइजिंग वैज तो राइजिंग वैज में देखिए यह ग्रासिम काम कर रहा है और यहां पर फाइनली उपर की तरफ देखिए जब भी उपर निकलने कोशिश कर रहा है चार्ट को ध्यान बाइंग के लिए बिल्कुल नहीं जाना है बाइंग के लिए जाना है ओनली 1115 रपी क्लोजिंग के उपर जब देखिए अगर यह नीचे 1040 का लेबल ब्रेक करता है तो यहां पर हम जो टार्गेट देखेंगे वह 990 देखने वाले हैं नेक्स टोक है हमारा HDFC बैंक बैंक क जब तक ही उपर के ट्रेंड एंग ब्रेक करें नहीं देता तब तक यहां पर बिल्कुल कुछ मत करिए ना बाइंग करिए ना सेलिंग करिए बहुत सारे स्टोक है ट्रेडिंग करने के लिए फिलाल इसको भी रहने देखिए नेक्स टोक है हमारा हिरो मॉटकॉप ने दिन नहीं हो पाया, फाइनली देखिए यह जो केंडल बनी है, बहुत जबर्दस्त बड़ी केंडल बनी है, अब यहाँ पर 3220 रपे के निचे क्लियर कट सेलिंग के लिए आप जा सकते हैं इंटराडे में, 3160 रपे और 3080 रपे हमारा यहाँ पर टार्गेट होने वाला है इं अगेन उस लेवल पर आके bounce back किया, बट फाइनली उसने अपना previous support ब्रेक कर दिया, अब यहाँ पर 2250 के आसपास यह trade कर रहा है, अब नीचे जो आप trend line देख रहे हैं, देखिए चार्ट में बड़ा कर देता हूं, यह जो नीचे आप trend line देख रहे हैं, जहां से बार-बार touch हो कर bounce back हो रहा है, तो अब इस level के आसपास यह बिल्कुल clear cut आने के लिए तयार है, 2250 का level नीचे की तरफ अगर close करेगा, तो 2150 का level हम यहाँ पर देखेंगे, means हमारे यहाँ पर 100 points की move हमको यहाँ पर देखने का मौका मिलेगा, अगर आप trading करना चाहें तो trading भी कर सकते हैं पर अपनी analysis करने के बाद, next ICI bank की वीडियो बनी हुई है, next हमारा ITC, ITC को देखेंगे, अब जो support है, वो 200 का support है, अगर 200 को नीचे की तरफ close करेगा, तो again हम BR होने वाले हैं, अगर हम BR होने वाले हैं, तो ध्यान नजर बना कर रखेंगा, तो ध्यान नजर बना कर रखेंग player आप हैं, तो 202 के नीचे यहाँ पर sell कर सकते हैं, target हमारा 200 होगा, next हो के हमारा Infosys, तो Infosys ने भी देखे, यहाँ पर trendland के आसपास आकर बिल्कुल यहाँ पर इसने closing दी है, अगर अभी अगर इस trendland को break करता है नीचे की तरफ, तो हमारा यहाँ पर target जो होगा, 1160 का होगा मतलब कहने का, यहाँ पर अगर यह 1225 को नीचे की तरफ close कर देता है, तो हम यहाँ पर 1150 का level बहुत जल्दी देखेंगे, अगर इसके लिए क्या important है, अगर इसको bounce back होना है, तो बिल्कुल perfect जगह पर खड़ा है अपने, यहाँ से में मंडे की session में कोई dozy candle बनाया है, और अगले दिन यहाँ से यह उपर वाली trend line ब्रेक करके उपर की तरफ निकल जाए, अगर इसमें strength है तो, अगर इसमें weakness आ चुकी है, तो अपना नीचे से trend line आ रही है, इसको break कर देगा, ब्रेक करने के बाद हमको यहाँ पर 1150 का level बहुत जल्दी दिखाने वाला है, next talk है हमा तक हम यहाँ पर buying के लिए जाने वाले नही है, अब देखिए क्या हो रहा है यहाँ पर resistance zone पर जाकर यह एक range बना रहा है, range बनाने के बाद अब हमको देखना है कि range उपर की तरफ ब्रेक हो रही है, नीचे की तरफ ब्रेक हो रही है, अगर नीचे की तरफ ब्रेक हो रही है अगर उपर की तरफ ब्रेक हो रही है तो हमको buying करनी है अब मैं आपको one day के chart में ले चलता हूँ और आपको यहाँ पर दिखाने कोशिश करूँगा देखिए यह resistance है और यहाँ पर range बन रही है तो यहाँ पर अगर हम ध्यान से देखें तो हम continue January से इसी range में फसे हुए है ना उपर की तरफ निकल रहे हैं नीची की तरफ निकल रहे हैं अगर नीची से देखिए एक trend line पर नीची मैं draw करके देखिए यह black color की trend line है इसका color मैं change कर देता हूँ फिर आपको समझाने कोशिश करूँगा और इसको मैं थोड़ा ठीक कर देता हूँ तो यह देखिए color मैं इसको कर देता हूँ red अब देखिए यहाँ पर अब आपको बिल्कुल clear cut पता चल रहा होगा नीची से एक trend line है इस trend line से आसपास यहाँ पर bounce back हुआ था अगेन देखिए अगर इसको मूड़ना है तो यहाँ से reverse हो जाना चाहिए और देखिए अब बस आपको नजर यह बना के रखनी है कि आपको दोनों level लिख लेने है नीचे का level 1325 का है और उपर का level 1395 का है तो यह 70 points का range है 70 points के अंदर काम कर रहा है अगर अब यह उपर की तरफ break करेगा तो उपर हमको 70 points से 70 पहला target 70 दूसरा 140 का है और नीचे अगर break करेगा तो हमको यहाँ पर बिल्कुल clear cut जो है 1232 का level देखने को मिलेगा LT manager बना कर रखेगा LT एक ऐसा stock है जो हमको पैसे बना कर देने वाला है काफी बहुत अच्छा pattern यहाँ पर form हुए है next stock है हमारा NT PC sorry NT PC को छोड़िए हमारा Maruti Maruti के देख लेते हैं Maruti finally देखे यहाँ पर Friday के session में जो trend line नीचे की तरफ से आ रही थी इसको break down कर दिया अभी यह देखिए यह जो trend line थी इस trend line के आसपास आकर बार बार bounce back है था देखे फर्स time यहाँ से bounce back हुआ दूसरी बार यहाँ से bounce back हुआ तो मतलब कहने का मतलब यह है देखिए multiple time यहाँ पर test हुआ again यहाँ पर test हुआ तो finally देखिए चोथी पांची बार में आकर इसने break कर दिया जो support था इसका यह एक support था इसका 7350 के आसपास अब इसकी closing नीचे की तरफ आज चुकी है Monday के session में intraday player है तो आप 7150 के नीचे बिल्कुल clear cut selling के लिए जा सकते हैं target हमारा यहाँ पर 6900 का होने वाला है मतलब यहाँ पर 7150 से 7900 तो आप देख लिए यहाँ पर 200-200 points का target हमको intraday में यहाँ पर दिखा सकता है मारूती next stock देखिए हमारा है reliance तो reliance देखिए मैं छोड़-छोड़ stock यहाँ पर बात नहीं करूँ गया NTBC हो गया या ONGC हो गया जो stocks मतलब 100 पर के अंदर trade करते हैं मैं उसको mostly मैं focus नहीं करता हूँ तो इसलिए मैं उन trade की analysis आपको नहीं करके बताता हूँ अगर आपको चाहिए वो analysis तो मैं आप नीचे comment box में comment करके बताईएगा मैं उसकी भी analysis करके आपको बता दिया करूँगा तो reliance reliance देखे बिलकुल अपने support के आसपास यहाँ पर खड़ा है अब देखे हम मैं यहाँ पर एक चीज आपको बताऊँगा कि यहाँ पर एक trend line मैं draw करके रखी हूँ यह मैंने आपको बताया था कि जब तक हम इस trend line को ऊपर के तरफ closing नहीं देते तब तक हम buying के लिए नहीं जाएंगे otherwise इसमें हम selling के लिए ही देखेंगे यह level हमारे selling का zone है और यहाँ पर आने काद हमको selling करनी है ऐसा मैंने आपको पिछली कई वीडियों बताई हुई है तो यहाँ पर फाइनली देखे इस level के पर आकर हम देखे कितनी तेजी सी गिरे है अब यहाँ पर देखे हम बिल्कुल अपने support zone के आसपास खड़े है यह जो zone है यह जो level है यह देखे 1825 का level है 1825 के level से हम कई बार bounce back हुए है अगर यहाँ से इसको bounce back होना है तो बिल्कुल perfect जगव पर खड़ा है अब यहाँ से इसको नीचे के तरफ और नहीं गिरना चाहिए बट अगर इसने अपनी strength हो दी है तो हम यहाँ पर अगला जो support देखेंगे वो support हमारा होगा 1600 का अगर यह 1825 का level break होता है इंटराडे में तो यहाँ पर clear cut अब हम position बना सकते हैं यहाँ पर हम 1600 के लिए जा सकते हैं देखें यह मेरा अपना view है यह मेरी अपनी analysis है मैं गलत भी हो सकता हूँ I may be wrong also ठीक है तो अपनी analysis जरूर कर लिए अगर आ future position बनाने जा रहे हैं या किसे चीज़ बनाने जा रहे हैं मैं अपनी view आप लोगों के सामने रखता हूँ जो मेरा view है आप उसको analysis करिए देखिए, सीखिए, समझिए जो चीज़ अगर आप कहीं problem आती है तो आप मेरे से उसका consult कर सकते है मेरा WhatsApp नमबर आपके पास है निचे भी description मेरा WhatsApp नमबर दिया हुए है तो बाकी देखिए, मैं जो भी यहाँ पर जो stock मेरे को अच्छे लगते है जो मेरे personal watch list होती है उसको मैं अपने personal telegram channel में personal क्या public telegram channel में मैं share कर देता हूँ तो वहाँ से आप जाकर देख सकते हैं कौन से stock में मैं trading करने जा रहा हूँ किसमें मैं position बना रहा हूँ या nifty और bank nifty के मैं daily analysis करके आप आप लोगों को बताता हूँ intraday में जो मैं position बना रहा हूँ जो मैंने call buy करी है जो मैंने call writing करी है put buy करी है वो सारी चीजे मैं telegram channel में आप लोगों के साथ share करता हूँ अगर आपने join नहीं किया telegram channel तो नीचे description में link दिया हुआ है आप वहाँ से जाके हमारा telegram channel join कर सकते हैं वहाँ पर आपको weekend पे continue मेरी personal watch list मिल जाएगी बट यहाँ पर अभी मैं two weeks से अभी कोई position के mood में नहीं हूँ क्योंकि market अभी बहुत ज़्यादा नीचे की तरफ जा रही है जब इसका एक range पूरा हो जाएगा तब हम मैं आप लोगों को बताऊँगा कि मैं नवी position किसमें बना रहा हूँ मैं अभी फिलहाल में two weeks से भी कोई नवी position नहीं बना रहा हूँ next talk है देखिए हमारा SBI live तो SBI live देखिए एक ascending channel में यहाँ पर trade कर रहा है अगर यह देखिए 885 का level उपर की तरफ ब्रेक करता है तो यहाँ पर हम जो है जाएंगे यहाँ पर target के लिए 900 का target होगा और अगला target हमारा जो होगा यहाँ पर 910 का होगा बटे देखिए अगर यह नीचे की तरफ ब्रेक करता है देखिए 880 का level अगर नीचे की तरफ ब्रेक करता है तो मेभी हमारा target यहाँ पर 780 का होगा है मिंस हमको यहाँ पर 60 point मिलने वाले हैं अगर नीचे की तरफ निकलता है तो अगर हम trading करेंगे तभी मिलेगा हमको यह point है, अगर trading ही नहीं करेंगे, हम अपनी analysis को implement ही नहीं करेंगे तो हमको नहीं मिलने वाला है, हमको यहाँ पर सिर्फ चार्ट में देखकर मिलने वाला है, तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं, स्रीशीमेंट की, स्रीशीमेंट ने मैंने बताया था कि यहां से निकल सकता है उपर की तरफ क्योंकि यह बिल्कुल अपने trendland के आसपास है, मैंने एक चीज़ और बताई थी कि देखिए, बिल्कुल perfect जगह पर है अगर इसको bounce back होना है तो, अगर इसका low break कर देगा तो हम नीचे की तरफ आजाएंगे, बड़ इस तरह एक pattern मनाया था और इस pattern मनाने के बाद उपर की तरफ बहुत sharp move दिया था, तो finally देखिए, यहां पर एक बार यह नीचे की तरफ गया, नीचे अपने support लेकर, यह देखिए एक support zone था, यहां से support लिया, support लेकर again यहां से bounce back किया है, अब यहां पर देखिए, 600 के उपर हम कोई closing चाहिए, अगर आप internet trading कर रहे हैं, तो 600 के उपर कम से हमें 15 minute की candle close होने दीजिए, तो यहां पर हमारा target जो है, 600 15, 625 का होगा, next talk है हमारा TCS, तो TCS ने भी देखिए, finally नीचे की तरफ closing दे दी है, यह देखिए, यह इसका support zone था, support zone जो था, मैं बतायता हूं, level बता का लगाया, अब अगर यह 300 के नीचे close होगा, तो 3000 का target हमारे बिलकुल clear cut हम को देखने को मिलेगा, 300 के नीचे अगर यह निकलता है, 5 minute की candle close होती है, तो उस candle के नीचे हमें आपर अपना trade बना सकते हैं, टार्गेट हमारा यहां पर पहला 3000 का होगा, दूसरा 3950 का होगा, चल महिंदरा, तो tech महिंदर भी देखिए, यहां पर ascending channel में continue चल रहा है, बढ़ चार्ट में बढ़ा कर लेता हूँ, फिर आपको दिखाने कोशिश करूँगा, देखिए, वीडियो थोड़ी बढ़ी हो गई है, पर देखिए, अगर आप चीज़े आपको समझ में आ रही है, तो सबसे अची बात है, अब यहां पर देखिए, यह जो ascending channel है, इसी channel जो lower trend line है, इसके पास आकर बार बार bounce back कर रहा था, फाइनली देखिए, अब इसी trend line के आसपास है, और अपने previous resistance के पास है, जो यहां पर अब support बना हुआ है, अगर यह अब देखिए, 945 को नीचे की करता है, तो हमारा यहां जो target होगा, वो 890 का होगा, चलिए next stock देखि लेते हैं, next stock है हमारा टाइटन, तो टाइटन को यहां पर बिल्कुल clear cut sell कर यह 1415 के नीचे निकलता है, तो target हमारा यह trend line है, देखिए, यह जो ascending channel बना हुआ था, ascending channel को इसने finally बाहर के तरफ ब्रेक कि देखिए गा, 1410 के नीचे अगर ट्रेडिंग करना स्टार्ट करता है, तो बिल्कुल अभी यह जो हमने नीचे से trend line रो करके रखिए हुई है, अब हमारा यह target होने वाला है, means 1380 के आसपास, तो नजर बना कर रखिएगा, टाइटन पर, next stock है हमारा UPL, तो UPL भी देखिए, अपने resistance के आसपास से जाकर यहाँ पर reverse हुआ है, तो यहाँ पर देखिए, अगर यह 505558 के नीचे निकलता है, तो हमारा target यहाँ यहाँ पर 545 गा होगा intra day के लिए, next stock है हमारा ultra tax cement, ultra tax cement भी देखिए, finally यहाँ पर बड़ी red candle बनी, बड़ी red candle बनने के बाद दो दिन sustain किया, finally देखिए, इस level को इसने नीचे की तरफ break किया, जहाँ पर यह continue 3 दिनों से support ले रहा था, अब यह जो है इसके लिए support level है, मैं आपको बतायता हूँ, इसको मैं उपर की तरफ कर देता हूँ, अब यहाँ पर देखिए, अगर यह नीचे की तरफ break करता है, यह level 5270, अगर 5270 break करता है, तो हमारा यहाँ पर टार्गेट होगा, वो 5200 का होगा, नजर बना कर रखेगा, 5200 के बाद हम यहाँ पर clear cut 4950 का target देखेंगे, तो इंटरटे में नजर बना कर रखेगा, मेबी इसमें एक sharp movement हो सकती है, नीचे की तरफ काफी तीजी से गिरावट हो सकती है, next और last से देखें क्या इसमें बन सकता है, अब यह continue देखें, एक trend line देखें जो नीचे से continue हम follow कर रहे है, 18 मई 2020 से trend line बनी हुई है, अब यहाँ से हम यह trend line continue follow करते हुए, उपर की तरफ आ चुके है, अब देखें यहाँ पर important क्या है, अब यह जो नीचे की तरफ breakdown हो चुका है, औ अब यह red color वाली trend line ऊपर की तरफ breakdown होगा, बट अगर यह trend line जो नीचे की तरफ black trend line है, इसको अगर नीचे की तरफ हमने close कर दिया, तो हमारा है अपर target clear कर 335 का होने वाला है, चलिए उमेद करता हूँ कि वीडियो पसंद आई होगी, अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो में जय हिंद जय माता दी,